नमस्कार दोस्तों, Upsc Gyan चैनल में आपका स्वागत है। सीखो और सिखाओ के मोटो से आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो चलिए देखते हैं आज इस वीडियो में क्या है। आज से हम BPSC, UPPSC, SSC, Bihar SSC, BSSC, NDA, CDS और अन्य इस तरह के जो भी एग्जाम्स हैं जिसमें वन लाइनर क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है या जो पूछे जाते हैं उस तरह के क्वेश्चंस को देखेंगे। और पर डे तीस क्वेश्चंस का सेट आएगा। एक सप्ताह में कम से कम चार सेट या पांच सेट जरूर आया करेगा। ठीक है दोस्तों, इसमें हम स्टैटिक पार्ट को देखेंगे, मतलब जो ट्रेडिशनल हिस्ट्री, ज्योग्राफी इत्यादि होता है। और Current Affairs के लिए एक स्पेशल वीडियो अलग से आएगा प्रैक्टिस सेट का। ठीक है दोस्तों, तो बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन है कि मुद्रा राक्षस के लेखक कौन थे? ऑप्शन हैं कालिदास, भास, वाणभट्ट, विशाखदत्त, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, विशाखदत्त मुद्रा राक्षस के लेखक हैं। देख लीजिए और जो ऑप्शन है, जैसे कि कालिदास ने रघुवंशम, कुमार संभवम, अभिज्ञान शाकुंतलम, मृच्छकटिकम इत्यादि पुस्तकों को लिखा है। भास ने स्वप्न वासवदत्तम पुस्तक को लिखा है। वाणभट्ट ने हर्षवर्धन को लेकर के हर्षचरित्र लिखा है और विशाखा दत्त ने मुद्रा राक्षस को लिखा है। दूसरा क्वेश्चन है कि निम्न महाजनपदों में से किसमें गणतंत्र था? मतलब जो सोलह महाजनपद थे उसमें से किसमें गणतंत्र था? मल्ल, चेदी, मगध, अस्मक और ऑप्शन ई एक से अधिक, ये उनमें से कोई नहीं। तो देखते हैं इसका आंसर। तो देखिए टोटल जो सोलह महाजनपद थे कुछ इस तरह से हैं: कंबोज, गंधार, तक्षशिला, मद्र, कुरु, हस्तिनापुर, पंचाल, ठीक है, मल्ल, कौशल, श्रावस्ती, कौशाम्बी का श्रावस्ती सॉरी शहर का नाम है, इधर इधर हो गया चेदी, अवंती, मत्स्य, सूरसेन, अस्मक। ये एकमात्र अस्मक जो है दक्षिण भारत में एकमात्र महाजनपद था। ठीक है, मगध, चंपा, मगध इत्यादि है, विदेह, ठीक है, विदेह सॉरी वज्जी संघ का पार्ट था। तो इसमें देखिए इन सोलह महाजनपदों में से मल्ल, वज्जी और कुरु, इसमें शुरुआती दौर से ही गणतंत्र था, जबकि कंबोज में शुरुआत में मोनार्की अर्थात राजतंत्र था, जो बाद में जाकर के गणतंत्र में बदला। ठीक है, तीसरा प्रश्न है, मौर्य काल में कृषि विभाग का अधिकारी कहलाता था। ऑप्शन है व्यवहारिका, समहर्ता, सन्निधाता, सीताध्यक्ष, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसके आंसर को देखते हैं। देखिए, व्यवहारिका जो हुआ करता था वो दीवानी न्यायालय का न्यायाधीश हुआ करता था। प्रदेष्टा था वो फौजदारी न्यायालय का न्यायाधीश हुआ करता था। जो समहर्ता हुआ करता था वो राजस्व विभाग का अधिकारी हुआ करता था कर संग्रहण को लेकर के। ठीक है, सन्निधाता वो ट्रेजरर था, जो भी कोषाध्यक्ष होते हैं वो हुआ करता था। सीताध्यक्ष जो है वो कृषि विभाग का अधिकारी हुआ करता था। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर हो गया डी, सीताध्यक्ष। ऑप्शन चार हो गया, गौतमी पुत्र सातकर्णी का संबंध किस वंश से था? शक, कुषाण, कर्ण, शुंग, या एक से उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ई, ये होगा ई। क्यों? क्योंकि वो सातवाहन वंश का शासक था, जो सातवाहन वंश का शासक था जिसका दक्षिण भारत मतलब दक्कन के क्षेत्र में शासन हुआ करता था। देख लीजिए, गौतमीपुत्र सातकर्णी सातवाहन वंश का शासक था जिसे 106 से 130 ईस्वी तक शासन किया और नासिक अभिलेख में इसके विजय का वर्णन मिलता है। मतलब नासिक अभिलेख का संबंध गौतमीपुत्र सातकर्णी से है। पांचवा प्रश्न है, संगम साहित्य की रचना मुख्यतः किनके संरक्षण में हुई? चोल, चेर, पांड्य, पल्लव, एक उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, पांड्य वंश के संरक्षण में जो तीन संगम हुए और साहित्य की रचना इनके संरक्षण में हुई थी। छठा प्रश्न है कि हमारी आकाश गंगा जिसका कि नाम दुग्ध मेखला है उसका आकार कैसा है? ठीक है, गोल, दीर्घवृत्ताकार, अव्यवस्थित, सर्पिल या एक से अधिक, एक से इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा डी, हमारी दुग्ध मेखला जो आकाश गंगा का नाम है, जिसको मिल्की वे भी बोला जाता है, मिल्की वे, उसका आकार सर्पिल है। सातवां प्रश्न है, अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी कौन है? Mount Everest, Kilimanjaro, Mount Elbrus, Mount Aconcagua, ये एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो एवरेस्ट जो है वो है एशिया का है और विश्व का दोनों की सबसे ऊंची चोटी। किलिमंजारो जो है ये अफ्रीका का है। ठीक है, माउंट एल्ब्रुस ये यूरोप है, यूरोप का, और एकोंकागुआ साउथ अमेरिका का सबसे ऊंचा चोटी। आठवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आठवां है, सारगोसा सागर किस महासागर का भाग है?
प्रशांत, हिंद, अटलांटिक, दक्षिण, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी अटलांटिक महासागर। यूएसए और मैक्सिको के तट में सारगोसा नामक घास बहुत उपज जाते हैं, जिसके कारण एक क्षेत्र का निर्माण होता है महासागर के अंदर, जिसको सागर के अंदर सागर का निर्माण होता है, जिसको सारगोसा सागर का नाम दिया गया। यहीं पे बरमूडा ट्रायंगल इत्यादि का जो निर्माण वो इसी क्षेत्र में होता है। इसका आंसर हो गया सी अटलांटिक महासागर। नौवां प्रश्न है, वायुमंडल के किस भाग में वायुयान उड़ते हैं? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, एक से अधिक ये उनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी समताप मंडल, क्योंकि इस मंडल में कोई भी मौसमी गतिविधियां नहीं होती है। जो भी मौसमी गतिविधियां जैसे बादल बनना, बारिश इत्यादि, वो क्षोभ मंडल तक ही सीमित रहती है, इसलिए समताप मंडल में वायुयान उड़ा करते हैं इस चीज जो मौसमी गतिविधियां को से बचने के लिए। दसवां प्रश्न, टोर्नेडो का संबंध किस स्थान से है? संयुक्त राज्य अमेरिका, हिंद महासागर, कैरिबियन सागर, दक्षिण चीन सागर या एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका। यहाँ पे टोर्नेडो जो सर्वाधिक भयंकर शाली होता है वो आता है संयुक्त राज्य अमेरिका में। हिंद महासागर में जो आता है उसे चक्रवात या साइक्लोन बोलते हैं, चक्रवात या साइक्लोन। ठीक है दोस्तों, कैरिबियन सागर में आता है हरिकेन और दक्षिण चीन सागर में आता है टाइफून। ठीक है दोस्तों, ग्यारहवां प्रश्न है कि शिक्षा का अधिकार किस मूल अधिकार का पार्ट है? मतलब हमारे संविधान में टोटल छह मूल अधिकार जो वर्तमान में है, ठीक है, उसमें से किसका पार्ट है? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, ये किसका पार्ट है? जैसे ये चार अधिकार हो गए और दो अधिकार है ये धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और एक है right to remedies of fundamental rights, मतलब कि मूल अधिकारों के हनन के विरुद्ध संरक्षण का अधिकार। ठीक है, तो शिक्षा का अधिकार का देखते हैं दोस्तों। शिक्षा का अधिकार आर्टिकल 21 ए में आता है, जो जीव right to life with dignity, मतलब कि गुणवत्तापूर्ण और हम डिग्निटीपूर्ण लाइफ को जी सकें उसका पार्ट माना जाता है। और ये जो अधिकार है 21, वो स्वतंत्रता का अधिकार 19 से 22 के अंतर्गत आता है, मतलब कि इसका आंसर होगा ऑप्शन बी स्वतंत्रता का अधिकार। बारहवां प्रश्न, निम्न में से सबसे पहले क्या हुआ? मतलब ये जो ऑप्शंस दिए हुए ए बी सी डी, उसमें से सबसे पहले कौन हुआ, मतलब सबसे पहले कौन घटित हुआ? गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद, बयालीसवां संविधान संशोधन या मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ का जो वाद था। तो देखिए दोस्तों, इसका आंसर जो है वो होगा ऑप्शन ए, क्योंकि देखिए गोलकनाथ ये ये उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था, केशवानंद भारती वाला केस उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ और मिनर्वा मिल्स वाला वाद उन्नीस सौ अस्सी में हुआ। ठीक है दोस्तों, तेरहवां प्रश्न है, भारत में अब तक कुल कितने वित्तीय आपातकाल लगाए जा चुके हैं? यहाँ ध्यान दीजिएगा, वित्तीय आपातकाल भारत में कुल मिलाकर के तीन आपातकाल लगाए जाते हैं। ठीक है, आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत, आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत और तीन सौ साठ के तहत। तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपातकाल लगता है, तीन सौ छप्पन के तहत राजकीय आपातकाल लगता है जिसे आम भाषा में राष्ट्रपति शासन बोलते हैं। आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल लगता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पूछा जा रहा है जो तीन सौ साठ के तहत लगा है वो कितने बार लगा? तो देखिए दोस्तों, तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपातकाल अब तक शून्य बार लगा है, मतलब एक भी नहीं। इसका आंसर सी ई होगा। चौदहवां क्वेश्चन है, राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति किस अनुच्छेद के तहत प्राप्त है? अनुच्छेद बावन, इकसठ, बहत्तर, चौवन या एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, अनुच्छेद बहत्तर के तहत क्षमादान की शक्ति प्राप्त है। बावन के तहत ये बोला गया कि एक राष्ट्रपति होगा भारत संघ में, ठीक है। अनुच्छेद इकसठ के तहत ये अभियोग या महाभियोग के बारे में प्रक्रियाओं का वर्णन है। अनुच्छेद चौवन जो है, अनुच्छेद चौवन राष्ट्रपति के चुनाव के बारे में बताता है। और देखिए इसमें ये भी याद रखिएगा, अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति प्राप्त है। पंद्रहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा संवैधानिक पद नहीं है? मतलब किसका वर्णन संविधान में नहीं है? ऑप्शन है महान्यायवादी, मुख्य निर्वाचन अधिकारी, नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक, कैबिनेट सचिव, ये उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा दोस्तों डी, कैबिनेट सचिव। कैबिनेट सचिव भारत सरकार का सबसे बड़ा सिविल सर्वेंट होता है, मतलब सर्वोच्च सिविल अधिकारी होता है। ठीक है दोस्तों, इसका काम कैबिनेट कैबिनेट सचिवालय जो है उसका सेक्रेटरी सेक्रेटरी होते हैं और हमारे जितने भी सिविल सर्वेंट्स हैं उसके सबसे उच्च के अधिकारी होते हैं। ठीक है, और ये इन इसका निर्माण ट्रांजिशन ऑफ बिजनेस रूल उन्नीस नाइनटीन सिक्सटी वन, मतलब भारत सरकार जो अपनी जो उनका ट्रांजिशन होता है दिन प्रतिदिन का, क्या कौन ऊपर है कौन नीचे कैसे काम होता है, तो वो ट्रांजिशन ऑफ बिजनेस रूल उन्नीस सौ इकसठ के तहत होता है। उसी में कैबिनेट सचिव का भी वर्णन है कि सर्वोच्च अधिकारी। महानियंत्रक नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षा आर्टिकल 148 में वर्णन है संविधान में। ठीक है, संवैधानिक पद। मुख्य निर्वाचन अधिकारी 324 के तहत, ठीक है, संवैधानिक पद। महान्यायवादी छिहत्तर के तहत संवैधानिक पद।
पांचवी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित है? सोलहवां प्रश्न है हमारा। ऑप्शन है Harrod Domar model, Mahalanobis model, DP Dhar model, Miller model, उपयुक्त में से कोई नहीं है, एक से अधिक। तो देखिए दोस्तों, जो हमारा हैराड डोमर मॉडल था, ठीक है, ये पहला पंचवर्षीय योजना का बेस बना महालनोबिस, वो दूसरा डीपी धर जो ये पांचवा था, और मिलर मॉडल ये आठवां था। ठीक है दोस्तों, इस तरह इसका आंसर होता है डी। ये देख लीजिए, हैराड डोमर का काल इक्यावन छप्पन था, महालनोबिस छप्पन से इकसठ, डीपी धर उन्नीस सौ चौहत्तर से सेवेंटी नाइन था, उनासी था, मिलर मॉडल बिरानवे से संतानवे था आठवां, और अशोक रुद्र एलन मॉडल ये चारवां था, चौथा था जो उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच में था। यही मुख्यतः पांच मॉडल का चर्चा होता है। ठीक है, अब सत्रहवां प्रश्न है कि डब्ल्यू टी ओ, जिसको कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन भी कहा जाता है, का मुख्यालय कहाँ पे है? रोम, पेरिस, न्यूयॉर्क, जेनेवा या एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, जेनेवा में डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय, रोम अर्थात पेरिस में FAO, food and agriculture organisation, ठीक है, उसका मुख्यालय। पेरिस में जो है दोस्तों वो यूनेस्को का मुख्यालय है, और यूनिसेफ का मुख्यालय वो न्यूयॉर्क में है। सॉरी पीछे वो गलती हो गया था। और इस यहीं पे यूएन की लगभग चीजों जो पार्ट्स हैं, जनरल असेंबली इत्यादि सब न्यूयॉर्क में है। ठीक है दोस्तों, अठारहवां प्रश्न है हमारा कि नाबार्ड की स्थापना कब हुई? जो नाबार्ड जिसका कि फुल फुल नेम है, नाबार्ड का फुल फॉर्म यहाँ मैं लिख देता हूँ बी ए आर डी। नाबार्ड का फुल फॉर्म है national bank for agriculture and rural development. ठीक है दोस्तों, तो इसकी स्थापना कब हुई? नब्बे, बेरासी, अठासी, पचहत्तर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका देख लीजिए दोस्तों कि उन्नीस सौ नब्बे में सिडबी की स्थापना हुई थी, बेरासी में नाबार्ड की स्थापना हुई थी, अठासी में नेशनल हाउसिंग बैंक राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना हुई थी, उन्नीस सौ पचहत्तर में रीजनल रूरल बैंक, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी। देखिए रीजनल रूरल बैंक से नरसिम्हन कमेटी के रिकमेंडेशन में हुआ था। इसमें RRB में फिफ्टी थर्टी फाइव पंद्रह का रेशियो रहता है, सेंट्रल गवर्नमेंट पचास परसेंट, स्पॉन्सर बैंक जो होता है वो पैंतीस परसेंट और पंद्रह परसेंट स्टेट गवर्नमेंट देती है, जिस राज्य में रीजनल रूरल बैंक की स्थापना हुई है। इसकी रिकमेंडेशन नरसिम्हन कमेटी ने उन्नीस सौ पचहत्तर में दी। ठीक है, अब उन्नीसवां क्वेश्चन आता है कि अगर किसी काम को करने के लिए दो लोगों की आवश्यकता है परंतु उसमें चार लोग काम कर रहे हैं, तो इस इसे किस प्रकार की बेरोजगारी कहेंगे? देखिए, हम बेरोजगारी से संबंधित हमारे चैनल पे एक वीडियो बनी हुई है जिसे आप देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद इसका आंसर अच्छे तरीके से दे देंगे बेरोजगारी से संबंधित हर एक प्रश्नों का, ठीक है दोस्तों। तो देखिए, दो का जरूरत है, चार काम कर रहे हैं, तो देखिए इस तरह की बेरोजगारी को बोला जाता है प्रच्छन्न बेरोजगारी, छिपी हुई बेरोजगारी या फिर मौसमी बेरोजगारी, ठीक है। चक्रीय बेरोजगारी उसको बोलते हैं जिसको इंग्लिश साइक्लिक बेरोजगारी, मतलब एक क्रम चलते रहता है, ठीक है। संरचनात्मक होता है कि स्ट्रक्चर चेंज हो गया, जैसे स्किल नहीं है लोगों के पास, उसके कारण लोग बेरोजगार है। डिमांड किसी चीज का यहाँ, और यह है कि ये जो बीच में जो घर्षणात्मक होता है, एक से दूसरे के बीच में जब स्विच करते हैं तो बीच में जो बेरोजगारी रहता है। बीसवां प्रश्न है कि विदेशी विदेशी विनिमय के संदर्भ में निम्न में से कौन पूंजी खाते का भाग है, मतलब कैपिटल अकाउंट। दो तरह का अकाउंट होता है जो फॉरेन एक्सचेंज होता है, कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट, पूंजी खाता और चालू खाता, ठीक है। तो उसमें से पूंजी खाते का कौन सा भाग है? किसी दूसरे देश से लिया गया लोन, विश्व बैंक द्वारा दिया गया अनुदान, भारतीयों द्वारा विदेशों से भारत में धन प्रेषण, मतलब जो विदेश भारतीय बाहर में रहते हैं भारत में भेजते हैं, ठीक है। आईएमएफ से पूर्व में किए गए लोन का ब्याज भुगतान, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों, पूंजी खाते का भाग वो होता है जो किसी तरह का हमारे ऊपर लेनदारी या देनदारी को बढ़ाता या घटाता। तो देखिए, लोन लिया हमने तो वो हमारे ऊपर एक तरह से बाद में हमें देना पड़ेगा, एक तरह से हमारे लिए लाइबिलिटीज वो हो गया, ठीक है दोस्तों। तो आंसर ए होगा, ठीक है। विश्व बैंक द्वारा दिया गया अनुदान, अनुदान यूनिलैटरल होता है, उसे हमें किसी को देना नहीं पड़ता, इससे दे, हमारे देनदारी और लेनदारी पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है दोस्तों। तो ऑप्शन बी नहीं होगा। भारतीय द्वारा विदेशों से भेजा गया धन प्रेषण, इसका हमारे इंटरनेशनल चीजों से कोई संबंध नहीं, क्योंकि विदेशों में भारतीय जो रहते हैं वो भेजते हैं, उसका फर्क नहीं पड़ता। ये हमारे चालू खाते का भाग होता है, ये भी चालू खाते का भाग होता है अनुदान वाला। आईएमएफ द्वारा लिया गया ब्याज भुगतान, ये भी हमारे चालू खाते का, क्योंकि इससे हमारी देनदारी और लेनदारी कम नहीं होती। अगर इसी के जगह हमारे लोन का भुगतान होता है ब्याज की जगह, तो हमारी लाइबिलिटीज कम हो जाती है और ये भी पार्ट हो जाता चालू खाते, सॉरी पूंजी खाते का, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से लोन वाला केवल ऑप्शन ए यही सही है। इक्कीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अदिश राशि है? बल, संवेग, आवेग, दाब, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों, जो ये ये तीनों है, ये सदिश राशि है और दाब एक अदिश राशि है।
बाईसवां प्रश्न है, ऐसा शक्ति का एसआई मात्रक क्या है? वाट, जूल, पास्कल, न्यूटन और इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो देखिए वाट जो है वो शक्ति का एसआई मात्रक है, इसका आंसर हो गया। जूल जो है वर्क का मतलब कार्य का एसआई मात्रक है, पास्कल दाब का है, ठीक है, और न्यूटन बल का है। तेईसवां प्रश्न है, विद्युत घंटी द्वारा कौन से कार्य किया जाता है? ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तन, गति ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तन, या ध्वनि ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में परिवर्तन। तो इसका आंसर होगा, देखिए दोस्तों हम इलेक्ट्रिसिटी देते हैं उसके कारण ध्वनि उपज होता है, तो विद्युत से ध्वनि में परिवर्तन, ऑप्शन बी। सोचिए, प्रैक्टिकल सोचिए और इसका आंसर दिया कीजिए। जैसे कि गतिज ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में कौन जनरेटर या डायनेमो करता है, ठीक है, विद्युत ऊर्जा से गतिज ऊर्जा में करेगा मोटर, ठीक है, ये सब याद रखिएगा। चौबीसवां प्रश्न है, समान परमाणु संख्या में भिन्न भिन्न परमाणु भार वाले कहलाते हैं, मतलब क्या कहते हैं इनको? तो देखिए दोस्तों समभारिक में होता है परमाणु भार जो है वो सेम होता है, परमाणु भार समान और परमाणु संख्या भिन्न भिन्न। समस्थानिक में होता है समान परमाणु संख्या और भिन्न भिन्न परमाणु भार, ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर बी होगा। समन्यूट्रॉनिक में मतलब न्यूट्रॉन एक समान होते हैं, अपररूप मतलब कि एक ही मेटल या एक ही एलिमेंट के अलग अलग रूप, अलग अलग जगहों में, मतलब कि अलग अलग स्थितियों में कंडीशन अलग अलग रूप, जैसे कार्बन का हीरा, ग्रेफाइट, ग्रेफीन इत्यादि, ठीक है दोस्तों। पच्चीसवां प्रश्न है, आर्द्रता मापने हेतु किस यंत्र का उपयोग होता है? हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर, हाइड्रोफोन या आमीटर? तो देखिए दोस्तों इसका आंसर होगा हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर होगा। हाइड्रोमीटर से हम पानी की गहराई को नापते हैं, ठीक है। हाइड्रोफोन से पानी के अंदर ध्वनि को नापते हैं और आमीटर से विद्युत को मापते हैं। तो छब्बीसवां प्रश्न है दोस्तों कि कांसा किसका मिश्र धातु है? कॉपर जस्ता, कॉपर जस्ता और निकेल, कॉपर और टीन, कॉपर जस्ता और टीन, उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो दोस्तों इसका आंसर होगा, देखिए कॉपर और टीन ये दोनों मिलकर के जस्ता का निर्माण कर, सॉरी कांसा का निर्माण करते हैं, ठीक है। और देख लेते हैं इनमें क्या क्या है। कॉपर जस्ता मिलकर के पीतल बनते हैं, जर्मन सिल्वर में कॉपर जस्ता और निकेल होता है, कांसा में कॉपर और टीन होता है जो बता चुके हैं, गन मेटल में कॉपर जस्ता और टीन होता है। देखिए कॉपर जस्ता टीन इन तीनों से क्या क्या बनता है, इसको याद रखिएगा क्योंकि इसमें कंफ्यूजन होता है बार बार। सत्ताईसवां प्रश्न है, फलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? फाइकोलॉजी, माइकोलॉजी, विटीकल्चर, पोमोलॉजी, एक से अधिक, उनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों इसका आंसर जो होगा वो होगा पोमोलॉजी। पोमोलॉजी फलों के अध्ययन को कहते हैं। यहाँ और देख लीजिए, फाइकोलॉजी जो है वो जीवाणु के अध्ययन को कहते हैं, ठीक है, फाइकोलॉजी जीवाणु के अध्ययन को।
माइकोलॉजी जो है वो कवक विज्ञान के अध्ययन को करते हैं, विटीकल्चर अंगूरों के अध्ययन को, पोमोलॉजी फलों के अध्ययन को। तो बढ़ते हैं अट्ठाईसवें प्रश्न की। अट्ठाईसवें प्रश्न, सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? अरस्तु, ल्यूवेनहॉक, माइकेली, लुई पाश्चर, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों इसका आंसर होगा लुई पाश्चर। लुई पाश्चर को सूक्ष्म जीव विज्ञान का कहते हैं, माइकेली को कवक विज्ञान का, ल्यूवेनहॉक को जीवाणु विज्ञान का, अरस्तु जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान का जनक माना जाता है। ठीक है, उनतीसवां प्रश्न है, निम्न में से क्या पादप कोशिका में अनुपस्थित होता है? Mitochondria, plastid, centrosome, cell wall या कोशिका भित्ति, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों इसका आंसर होगा ये कि पादप कोशिका में सेंट्रोसोम नहीं होते हैं, इस तरह इसका आंसर सेंट्रोसोम हो जाएगा। ठीक है, और देख लीजिए माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में होते हैं, इसमें भी इसमें भी। प्लास्टिड्स पादप में होते हैं, जंतु कोशिका में नहीं होते। सेंट्रोसोम तो बता ही चुके हैं, पादप में नहीं होते हैं, जंतु में होते हैं। और सेल वॉल पादप में होते हैं, जंतु में नहीं होते हैं। ठीक है दोस्तों, तीसवां और अंतिम प्रश्न है, एस्कॉर्बिक एसिड किस विटामिन का रासायनिक नाम है? ए, सी, डी, बी सिक्स, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और देख लेते हैं क्या क्या नाम होता है। विटामिन ए को रेटिनोल के नाम से जाना जाता है, रेटिनोल विटामिन ए। ठीक है, कमी क्या क्या होता है? रतौंधी, जीरोथेमिया। विटामिन बी वन को थायमिन बोला जाता है, बेरी बेरी कब्ज अपच होता है। विटामिन बी टू जिसको राइबोफ्लेविन बोला जाता है, किलोसिस और ग्लाइकोटिस होता है। विटामिन बी थ्री पेंटोथेनिक अम्ल, बालों का सफेद और बच्चे में वृद्धि कम होना। Vitamin B five niacin pellagra होता है। विटामिन बी सिक्स पायरोडोक्सिन, ठीक है, और एनीमिया, किडनी स्टोन इत्यादि होता है। विटामिन बी नाइन से फॉलिक एसिड, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया इत्यादि होता है। विटामिन बी ट्वेल्व जिसको साइनोकोबालामिन बोलते हैं, इसको पर्निशियस एनीमिया पांडु रोग होता है। विटामिन सी जिसको एस्कॉर्बिक एसिड बोला जाता है, इससे स्कर्वी या मसूड़ों का फूलना इत्यादि होता है। विटामिन डी से को कैल्सीफेरोल कहते हैं और इससे रिकेट्स बच्चों में ऑस्ट्रोमेलेसिस वयस्कों में होता है। ठीक है, विटामिन ई जिसको टेकोफेरोल बोलते हैं, इससे जनन शक्ति कम हो जाती है। ठीक है, और विटामिन के जिसको फिलोक्विनोन होता है, इसका रक्त का थक्का ना बनना, इसकी समस्या है। दोस्तों इसके साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए दोस्तों। ठीक है, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो इसे शेयर कीजिए ताकि और लोगों की भलाई हो सके। ठीक है, आपका कुछ सजेशन, कुछ क्वेरी है तो उसे कमेंट बॉक्स में डालिए और कुछ भी चीज़ हो बेझिझक कमेंट बॉक्स में डालिए, हम आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, और हमारे जो कुछ अन्य कोर्सेज चल रहे हैं इस चैनल पे, उसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों।